Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज बनाएँगे मसाला सैंडविच, क्योंकि आज सब लोग घर पे थे तो और बहुत दिन हो गए थे खाए। तो ये बहुत टेस्टी बनती है, इसमें थोड़ा सा साउथ इंडियन टच देंगे और बहुत टेस्टी लगती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, कढ़ाई में तेल लिया है और तेल जब थोड़ा गर्म हो गया था तो मैंने इसमें राई डाला है और उसके बाद कड़ी पत्ता थोड़ा सा साउथ इंडियन टच देने के लिए, उसके बाद लहसुन और हरी मिर्च। हाँ, अगर चैनल पर नए तो please like share and subscribe और कमेंट करके बताना कैसे बना था। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज लिए, प्याज और टमाटर। टमाटर अगर आप नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हो, बट टमाटर बहुत अच्छा लगता है। अब इसको तीन से चार मिनट तक कम से कम धीमी आंच पे भुनेंगे ताकि ये थोड़ी सी सारी जो प्याज टमाटर है वो सब कुछ सॉफ्ट हो जाए। और इसमें मैंने ऐड किया है गरम मसाला, नमक और हल्दी। जिसमें ज़्यादा मसाला नहीं ऐड करेंगे, खाने को जितना सिंपल रखो उतना टेस्टी लगता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं, उसको अच्छे से मैश कर लेना, उसमें कोई गुठली नहीं होनी चाहिए वरना मज़ा नहीं आएगा। उसके बाद मैंने घी लगा लिया था और ये देखिए हमारा मसाला बन के तैयार है। अब चटनी तैयार करेंगे मीठी वाली। तो यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू कह रहे हैं, उबले हुए टमाटर लिए हैं और उबले हुए लहसुन, और इन सबको अच्छे से मिक्सर में ग्राइंड कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके का हमारा पेस्ट एकदम बन के तैयार है, लेकिन ये कंप्लीट नहीं है। अब इसमें ऐड करेंगे, इसको तड़का देंगे। तो यहाँ पे मैंने यहाँ तेल लिया है, तेल में हल्का सा जी थोड़ा सा जीरा डाला था और हरी मिर्च, और बस अब जो हमारा पेस्ट था उसको डाल देंगे इस तरीके देखिए। उसके बाद मैंने खटाई डाली थी इसमें थोड़ा सा खट्टापन देने के लिए, और मैंने इसमें कोई बीटरूट पाउडर डाला है, कोई जो बाज़ार में कलर आते हैं उसको ऐड नहीं किया। उसके बाद मैंने चीनी डाली है दो चम्मच, काला नमक, काला नमक ज़रूर ऐड करिएगा, इससे बहुत अच्छा अच्छा टेस्ट आता है। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे जो गुड़ होता है गीला गुड़, उसको ऐड किया। अब सबको ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे, कम से कम और दो तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। फिर मैंने थोड़ा सा नींबू ऐड किया था और मैंने एक चम्मच पानी में घुल के अरारोट भी ऐड किया था बाज़ार वाला फील देने के लिए एकदम इसे। और फिर थोड़ा एंड में मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया, हमारी चटनी एकदम तैयार, मैंने छान लिया था। और ये देखो मैंने फिर इसके बाद मीठी चटनी लगाई और भर भर के मसाले ऐड किए, कंजूसी बिल्कुल नहीं करना। और उसके बाद घी में सेक लो आप, बटर या तेल जिसमें जो भी आपके पास आप सेक सकते हो। ये देखो भाई मज़ेदार, इसको देख के मुंह में पानी आ रहा था। और ये देखो कितना मज़ेदार और क्रिस्पी बना है। अब इसको कट करके दिखाते हैं, ये देखो एकदम बाज़ार जैसे, या ये कह सकते हैं बाज़ार से भी अच्छा। तो बस खाओ पियो एंजॉय करो, बहुत अच्छा बना था, ट्राई करना। Thank you, good day, bye bye.